चलिए फाइनली हम पहुंच चुके हैं एक ऐसे मुकाम पर जहां पर अब हम प्रैक्टिकल कीवर्ड को रिसर्च करेंगे। और आज के इस वीडियो के अंदर जो वर्ल्ड का सबसे बेस्ट सर्च इंजिन है यानी कि Google के ऊपर किस तरह से आप जो है बेस्ट कीवर्ड्स को फाइंड आउट कर सकते हैं, क्या टेक्निक्स होनी चाहिए, तो ये प्रैक्टिकल आज के इस वीडियो के अंदर दिखाने वाला हूं। तो अगर आप भी जो है कि हमारे साथ में कोर्स में बने हुए हैं तो चलिए आज जो है हम देखने वाले हैं कि किस तरह से प्रैक्टिकली Google सर्च इंजन का इस्तेमाल करके आप कीवर्ड्स को फाइंड आउट कर सकते हैं और क्या-क्या टेक्निक्स जो है आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, प्रैक्टिकल सीखने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। गाइस मेरा नाम है मंजीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Digital Manjit. और गाइस आगे बढ़ने से पहले बता दूं कि अगर आपको जो है इस तरह के कोर्सेज पसंद है या इस तरह का कंटेंट पसंद है जिसमें आप डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड अपना करियर आगे बनाना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, बिकॉज इसके ऊपर में हम डिजिटल मार्केटिंग के जितने भी डिफरेंट डिफरेंट डोमेन्स हैं सभी से रिलेटेड वीडियोस इस इस पूरे चैनल के ऊपर में पब्लिश करते रहते हैं। तो चलिए अभी बिना टाइम वेस्ट किए सीधा लेके चलता हूं कंप्यूटर स्क्रीन पे और प्रैक्टिकल दिखाता हूं कि कैसे Google का इस्तेमाल करके कीवर्ड को फाइंड आउट किया जाता है। एंड डेफिनेटली आने वाले वीडियोस के अंदर हम पेड टूल्स का भी इस्तेमाल करके या फ्री टूल्स का भी इस्तेमाल करके कीवर्ड को कैसे रिसर्च करा जाता है वो मैं आपको बताने वाला हूं। सो गाइस हम आ चुके हैं यहाँ पे कंप्यूटर स्क्रीन पे। अभी मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर जो है कीवर्ड कैसे रिसर्च करने हैं बाय यूजिंग Google. आज के इस वीडियो के लिए हम सिर्फ Google का इस्तेमाल करेंगे। तो मैं यहाँ पे लेता हूँ Google, राइट। Google ओपन करने के बाद Google डॉट कॉम पे आने के बाद में, बिकॉज मुझे बहुत सारी रिसर्च करनी है, डिफरेंट डिफरेंट टूल्स का इस्तेमाल भी करेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर में। आज से हम प्रैक्टिकल स्टार्ट कर रहे हैं, तो it is important for you guys to understand the techniques, क्योंकि टेक्निक्स नहीं समझोगे तो डेफिनेटली बहुत सारे कीवर्ड्स होंगे जो आप मिस कर सकते हो। तो चलिए अभी यहां पर Google की हेल्प कैसे ले सकते हैं, क्योंकि Google जो है एक बहुत बड़ा सर्च इंजन है, तो यहां से आपको बेस्ट कीवर्ड जो है वो देखने को मिल सकते हैं। तो चलिए इसका फ्री टूल का ही इस्तेमाल करते हैं जो कि एक बहुत बड़ा सर्च इंजन भी है। तो लेट्स से मैं यहाँ पे लेता हूं, मेरा जो वर्ड है that is security services in Jodhpur, right. Security services in Jodhpur मैंने यहाँ पे सर्च करा, तो यहां पर मेरा एक कीवर्ड तो मैंने क्या करा, खुद ही लिख दिया यहां पर। लेकिन क्या इतना ही, ये तो मेरा सोचना है कि मैं क्या सर्च करना चाहता हूं। सो बेसिकली मैंने एक ये कीवर्ड लिख दिया। अब इसके अलावा अगर हम देखें तो ये Google कैसे हमें हेल्प करता है, सीधा स्क्रॉल डाउन करो नीचे साइड पे तो आपको रिलेटेड सर्चेस के अंदर, जिसको हम एल एस आई कीवर्ड्स भी बोलते हैं, तो यू कैन सी यहाँ पे security guard jobs in Jodhpur है ना, तो night security guard jobs in Jodhpur salary, तो night security guard jobs in Jodhpur, eight hour security guard jobs near me, ATM security guard jobs हो गया, देन उसके बाद में IIT Jodhpur security guard हो गया, then सिस सिक्योरिटी जोधपुर कॉन्टैक्ट नंबर हो गया, राइट। तो ये कुछ आपके कीवर्ड्स हैं जो आपके रिलेवेंट आपको लग रहे हैं, तो वो आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं। बिकॉज यहाँ पे जो सिस लिखा है, आईआईटी लिखा है और एमएसएफ लिखा हुआ है, सो ये आपके क्या है, ये स्पेसिफिकली आपके नेविगेशनल कीवर्ड्स हैं। तो हमें नेविगेशनल अभी इस्तेमाल नहीं करने, तो हम यहाँ पे कर सकते हैं like security guard jobs in Jodhpur, तो night security guard jobs in Jodhpur, night security guard jobs in Jodhpur, you can see ये वही चीज वापस रिपीट होगी। Eight hour security guard jobs in Jodhpur कर सकते हैं या नियर मी कर सकते हैं। नियर मी तो कहीं के लिए भी यूज हो सकता है, बट हमारा जो मेन है वो जोधपुर के लिए, तो we can add in Jodhpur, right. तो ये तरीका हो सकता है एक आपका। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम एक एक्सेल शीट रेडी करेंगे। तो अभी मैं आपको बता रहा हूं कि कैसे। तो मैं यहां पे लिख देता हूं कीवर्ड और इसको ओपन कर लेते हैं। तो यहां पर हमने क्या करना है, कीवर्ड्स लिखने स्टार्ट करने। तो सबसे पहला कीवर्ड हमने क्या करा, सिक्योरिटी गार्ड वाला आ गया। दूसरा हमने यहाँ पे क्या करा है, security guard jobs in Jodhpur. तो हम यहाँ पे कर देते हैं security guard jobs in Jodhpur. तो ये भी हमारा एक कीवर्ड हो गया। तो इसको जरा और बड़ा कर लेते हैं। तो और इसके बाद में हमें क्या चाहिए, नाइट सिक्योरिटी गार्ड। तो ठीक है, हम यहाँ पे जो है इसी को मैं बेसिकली कॉपी करके पेस्ट कर देता हूँ और उसके स्टार्टिंग में हम बात कर लेते हैं night security guard, because there are certain लोग जो हैं वो सिर्फ नाइट में, उनको डे टाइम में कोई सिक्योरिटी गार्ड की रिक्वायरमेंट नहीं, तो ये हम कर सकते हैं। तो ये ऑलरेडी हमने कवर कर दिया। एट आवर्स, यानी कि कुछ हम चाहते हैं कि भाई अगर एट आवर्स के लिए कोई अगर कर सके या तो हम इसको भी कंसीडर कर सकते हैं, बट इसको अभी के लिए मैं यहाँ पे छोड़ रहा हूँ बिकॉज इसमें मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा जो है आ, कोई सर्च करते होंगे। तो यहाँ पे ATM security guard jobs in Jodhpur, ATM जो है, और एटीएम का वैसे आप यूज करना चाहें तो कर सकते हैं, बट आज की डेट की अगर बात करें तो I am sure आपको पता होगा कि एटीएम के ऊपर में आज की डेट में आपको गार्ड दिखाई देते नहीं है, बिकॉज वो अभी बंद कर दिए गए। तो अगर मैं इस कीवर्ड का इस्तेमाल करूंगा तो डेफिनेटली मुझे कोई बेनिफिट नहीं होने वाला। तो इस तरह से यहां पे मैंने निकाल लिया। अब यहां पर और क्या सर्च कर सकते हैं, राइट। तो अभी इससे दूसरा तरीका हम क्या करते हैं, एक तो ये कर लिया और दूसरा हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं। अब देखो यहाँ पर मुझे अगर देखता हूं तो मैं यहाँ पे कुछ और नहीं लिख रहा हूं। यहाँ पे देखो यहाँ पे क्या लिख रहा है, night security guard jobs in हमने कर दिया और ये आपका वही सब चीजें लिखी हुई है। तो मैं अब इसमें से धीरे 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 थोड़े से हटाते चलता हूं। तो क्या क्या मुझे बेसिकली कीवर्ड जानने हैं। तो यू कैन सी यहां पर जो है सारी सिटीज लिखी गई। मैं और पीछे आता हूं so that I can see. तो यहां पर जो है यू कैन सी यहां पर कुछ भी ऐसा नहीं आ रहा है जो मैं यूज कर सकता हूं। लेकिन अगर आप चाहें, एक और टेक्निक होती है यहां पर कीवर्ड को रिसर्च करने के लिए, आई डोंट नो कि इसमें लिए आएगा कि नहीं आएगा, तो बेसिकली आप अगर इन दोनों वर्ड्स के बीच में सिक्योरिटी एंड सर्विसेज के बीच में अगर कोई वर्ड्स हैं, क्या उनको कोई सर्च करता है कि मुझे नहीं पता भी है कि नहीं है, तो व्हाट आई डू इज मैं यहाँ पे इसमें जो है एक बैक स्पेस खत्म करूंगा एंड उसके बाद मैं यहाँ पे स्पेस देके एक अंडरस्कोर डाल के फिर स्पेस देता हूं। तो यू कैन सी यहाँ पे कोई भी चेंजेस नहीं हुए। अब कोई भी चेंजेस नहीं हुए तो विच मीन्स इसके बीच में कोई भी ऐसा वर्ड नहीं है जो लोग सर्च करते होंगे। अब आप बोलोगे सर इसको प्रूव करो, तो चलिए इसको प्रूव करने के लिए हम क्या करते हैं, एक और काम कर लेते हैं। से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कर देता हूं नेटवर्किंग कोर्सेज, राइट, एग्जाम्पल के लिए नेटवर्किंग कोर्सेज। अब ये मैंने एक डिफरेंट कीवर्ड लिया, अब इसके बीच का कोई मुझे नहीं पता करता है कि नहीं करता। So what I will do is मैं यहाँ पे स्पेस खत्म करके अंडरस्कोर डाल के करता हूं, तो यू कैन सी इसके बीच में आपके ये वर्ड का इस्तेमाल किया जाता है सर्च करने के लिए, networking training courses, networking related courses, networking free certificate courses and networking and security courses, networking cloud courses. So you can see अगर आपको किसी दो या वर्ड के बीच के अगर कोई ऐसे की वर्ड्स हैं जो आप नहीं पता है आपको कोई सर्च किए जाते कि नहीं किए जाते, तो आप यहां पे इस टेक्निक का इस्तेमाल कर सकते हो, which is the best option. तो इसका आप इस्तेमाल कर सकते हो। बाकी अगर इसके बाद की अगर बात करें तो यू कैन सी आप अपने कंपिटिटर से भी चेक कर सकते हो। तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे वापस लिख देते हैं सिक्योरिटी सर्विसेज, सर्विसेज इन जोधपुर, वापस सर्च करते हैं एंड यहां पर आपके जो कंपिटिटर्स हैं उनके बारे में आप लिख सकते हो। लोग you can see top security services in Jodhpur, तो ये भी जो है आपकी एक कीवर्ड हो सकता है, तो हम यहाँ पे वो यूज कर लेते हैं top security services in Jodhpur, तो ये कीवर्ड हो गया। और आपका क्या हो गया यहाँ पे, the top security services for guard in Jodhpur, तो ये भी आप यूज करना चाहते हो बिकॉज ये जस्ट डायल ने यूज कर रखा है यहाँ पे। And security guard in Jodhpur, तो हम यहाँ पे कर सकते हैं सिक्योरिटी गार्ड इन जोधपुर, ये भी कर सकते हैं, इससे भी सर्च किया जाता है। फिर security services in Jodhpur already हमने कवर कर लिया है। टॉप टेन से ये भी छोड़ दो अभी। और नीचे यहाँ पे आप देखते हैं यहाँ पर ये तो नेविगेशनल पे चला गया। तो इस तरह से हम कुछ यहां से भी कीवर्ड ले सकते हैं। अभी मैंने किसी भी टूल का इस्तेमाल नहीं करा, सिर्फ एक Google का इस्तेमाल करके मैंने ये देखा कि लोग क्या-क्या सर्च कर सकते हैं और मेरा जो कीवर्ड है उससे रिलेटेड क्या-क्या कीवर्ड्स मुझे मिल सकते हैं। सो बेसिकली जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे वह तब तक आप चीजों को अच्छे से, अ, कीवर्ड्स को रिसर्च नहीं कर पाओगे, राइट। और किसी भी एक पेज के लिए बहुत ज्यादा कीवर्ड्स भी नहीं यूज कर सकते, तो आपको जो है बहुत सारी एक्सरसाइज करनी पड़ती है। उसके बाद में जो रिफाइंड कीवर्ड्स होते हैं वो आपको फाइंड आउट करके टॉप पे ला सकते हो। तो यू कैन सी हमें यहाँ पे जो है एक दो तीन चार पांच कीवर्ड जो है वो बेसिकली सिर्फ Google पे सर्च करने पे मिल गए। अब इन कीवर्ड्स के साथ में हम कुछ टूल्स का भी इस्तेमाल करेंगे और वहां से भी हम कीवर्ड्स को फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे। सो गाइज आई होप कि आपको Google का इस्तेमाल करके किस तरह से आप कीवर्ड्स निकाल सकते हैं और कितनी तरीके के कीवर्ड निकाल सकते हैं वो आपको यहां पर समझ में आया होगा। बाकी डिपेंड करता है आप कौन सा कीवर्ड इस्तेमाल करते हो। मैंने यहाँ पे बिकॉज बहुत ही डिटेल में नहीं, मुझे, मुझे आपको बहुत डिटेल में एक्सप्लेन करना था, आपको कंफ्यूज नहीं करना था, इस वजह से मैंने यहाँ पे सिक्योरिटी सर्विस का इस्तेमाल करा। आप बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट तरीके के इस्तेमाल कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए से फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ पे करते हैं और क्लीनिंग सर्विसेज इन जोधपुर कर लेते हैं, जोधपुर। ये हमने क्लीनिंग सर्विसेज इन जोधपुर करा तो यू कैन सी यहाँ पे जो है बहुत सारे आपको डिफरेंट क्लीनिंग को आप होम वर्ड भी हो सकता है, बाथरूम का वर्ड भी इस्तेमाल कर सकते हो, डीप क्लीनिंग हो सकता है, राइट। तो ये आ, इसको तो हम छोड़ देंगे, वो उसमें आपका जो है नेविगेशनल हो गया, देन होम की हो गई, राइट। तो ये आपके different different best cleaning services हो गई। तो इस तरह के जो है आप कीवर्ड्स का डिफरेंट डिफरेंट तरीके से फाइंड आउट कर, कर सकते हो विद जस्ट आपके Google के सर्च इंजन का इस्तेमाल करके। सो आई होप कि आपको Google के सर्च इंजन को इस्तेमाल करके किस तरह से आप कीवर्ड्स को फाइंड आउट कर सकते हैं ये आपको आइडिया लग गया होगा। अब इसके बाद में हम कुछ टूल्स का इस्तेमाल करेंगे और उसके बाद में जो है वहां से कैसे कीवर्ड्स हमें मिलते हैं वो भी हम आने वाले वीडियो के अंदर कवर अप करेंगे। अगर आपको ये एसईओ कोर्स जो है पूरा पसंद आ रहा है तो लाइक करें, शेयर करें, और अगर आप एसईओ एक्सपर्ट बनना चाहते हैं बिगनर से बिल्कुल एडवांस लेवल तक, एक्सपर्ट लेवल तक, तो आप बने रहें हमारे चैनल के साथ में। चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल का आइकन दबा दे ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। फिर मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। Till then stay safe, good bye.